नमस्कार दोस्तों, चाहे क्रिप्टो करेंसी की मार्केट हो चाहे शेयर मार्केट हो, अगर आप लोग सही टाइम पे सही एंट्री लेंगे तो आप लोग यहाँ से बहुत बड़ा प्रॉफिट ले सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने यहाँ से प्रॉफिट लिया भी है, ले भी रहे हैं और आने वाले टाइम में भी प्रॉफिट लेते रहेंगे, ये सिलसिला चलता ही रहेगा। लेकिन आपको साथ के साथ ही सही टोकन और कॉइन भी आपको चूज करना होगा। जैसे कुछ लोगों ने जब डोजी को चूज किया था, शिबा में एंट्री ली थी, बीएनबी में एंट्री ली थी, इथेरियम में एंट्री ली थी और यहाँ तक कि स्टार्टिंग में जो लोग बिटकॉइन के साथ जुड़े थे तो उन लोगों ने भी बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ से लिया। गाला का एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं और आज भी ले रहे हैं और आगे भी लेते रहेंगे और पास्ट में भी बहुत सारे लोगों ने यहाँ से प्रॉफिट लिया है। लॉस किन ट्रेडर्स को होगा जो अपने मन मर्जी के मुताबिक जब मन में आया उसी टाइम पे ट्रेड ले लेंगे, बाय कर देंगे या फिर सेल कर देंगे, तो वो लोग हमेशा लॉस में ही रहेंगे और फिर वो बोलेंगे कि बॉस ये क्रिप्टो करेंसी की मार्केट या शेयर मार्केट हमारे काम की नहीं है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लॉस ही है। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे टोकन के बारे में बताने जा रहा हूँ जहाँ से आप लोग बहुत अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। कब उसका बाय का टाइम है और कहाँ पे ये मिलेगा और क्यों ये आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट देगा और कब तक ये आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट दे सकता है, वो सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो टोकन है ये brise है। चलिए सबसे पहले इसके बारे में इसका टेक्निकल एनालिसिस भी हम लोग करेंगे, आगे आने वाली इसकी बात जो चीज़ें हैं उनके बारे में भी बात करेंगे, अभी क्या चीज़ें हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले कॉइन मार्केट कैप पे जाकर इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी यहाँ पे ले लेते हैं। तो यहाँ पे प्राइस आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा जीरो है इसके आगे। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है इसकी सप्लाई। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसकी जो टोटल सप्लाई है, मैक्सिमम सप्लाई यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक हज़ार ट्रिलियन और यहाँ पे तीन सौ पचानवे ट्रिलियन यहाँ पे अभी सर्कुलेटिंग में है, यानी कि सर्कुलेटिंग सप्लाई तीन सौ पचानवे ट्रिलियन और एक हज़ार ट्रिलियन टोटल इसकी सप्लाई है। लेकिन टाइम टाइम पे इसकी सप्लाई बर्न होने की न्यूज़ भी हमारे को मिलती रहती है। अब दूसरा दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो bitgert है, ट्विटर हैंडल वेरीफाइड है, वहाँ पे नहीं ले जाऊँगा आप लोगों को। इसका जो सबसे बड़ी और मेन बात जो इसकी है, more specifically the gas fee is zero point zero zero zero, देखिए जीरो जीरो बोलते चले जाइए, वन पर ट्रांजैक्शन, यानी कि जो इसकी गैस फीस है पर ट्रांजैक्शन वो लगभग जीरो परसेंट है और बहुत ही एडवांस इसकी ब्लॉकचेन है। लेकिन प्राइस इसका इतना कम क्यों है? पहली तो बात अभी तक ये अंडर एस्टिमेट है, अभी ये आने वाला है। वैसे तो चर्चा इसकी अभी भी स्टार्ट हो गई है, दो सौ तेईस नंबर पे ये आ चुका है, लेकिन अभी क्यों ये चर्चा में आएगा और क्यों इसका प्राइस बढ़ने वाला है वो आगे मैं आप लोगों को वीडियो में बताने जा रहा हूँ। लेकिन मेन जो इसका प्राइस कम है उसकी जो मेन रीज़न है वो है एक तो सप्लाई इसकी बहुत ज़्यादा है और दूसरा ये अंडर एस्टिमेट इसको किया जा रहा है। जो वेल्स टाइप के लोग हैं जो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं उनका ध्यान अभी तक इसकी तरफ नहीं गया है। चलिए दोस्तों अब हम लोग चलते हैं कि अब ये कहाँ पे है और क्या ये करने वाला है। सबसे पहले ये वन आवर का चार्ट हमने ओपन किया हुआ है और यहाँ से एक डाउन ट्रेंड हमारे को देखने को मिला।
पूरा डाउन ट्रेंड में ये यहाँ पे चला, लेकिन यहाँ पे इसने क्या किया, यहाँ तक आया और यहाँ से बाउंस बैक किया, यहाँ से बाउंस बैक किया, यानी कि डाउन ट्रेंड को इसने ब्रेक कर दिया। रीजन रहा यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छी खासी आप लोगों को दिख रही होगी, यहाँ पीछे की बजाय। अब दूसरा दोस्तों यहाँ पे आप लोग इसको देखेंगे तो यहाँ पे एक क्लियर डब्ल्यू, यहाँ पे जो क्रिप्टो करेंसी में जो एनालिसिस करते हैं, थोड़ा बहुत जानते हैं टेक्निकल एनालिसिस के बारे में, तो यहाँ पे इस डब्ल्यू के बारे में वो ज़्यादातर जानते ही होंगे। अब ये डब्ल्यू क्या काम करेगा और कब तक करेगा, क्यों करेगा, उसके बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि हर जगह पे ये डब्ल्यू बनेगा, लेकिन ये डब्ल्यू यहाँ पे बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ये डब्ल्यू बना तो आप लोग समझ लीजिए कि आप लोग अगर यहाँ पे सौ डॉलर भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपकी यहाँ से लाइफ सेट हो जाएगी। जैसे कुछ लोगों ने शिबा इनु में अगर दस डॉलर भी वहाँ पे इन्वेस्ट किए थे तो आज वो लोग लाइफ सेट हो चुकी है। अब इसका ऑल टाइम हाई आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये डब्ल्यू बनकर अगर ऑल टाइम हाई पर भी चला जाए तो भी बहुत बड़ा प्रॉफिट आपको हो जाएगा, कई गुना का, कई हज़ार परसेंट का प्रॉफिट आपको हो जाएगा। लेकिन दोस्तों जिस हिसाब से ये चल रहा है और जिस हिसाब से अभी इसकी न्यूज़ आने वाली है और इवेंट होने वाली है, तो ये ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक कर सकता है। एक तो ये हो गया कि ये अभी यहाँ पे ये जो क्लियर डब्ल्यू यहाँ पे बना रहा है। अब दूसरा दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, यहाँ पे आप लोग देखिए, ये यहाँ पे इसका एक सपोर्ट का एरिया है बहुत ही शानदार, और यहाँ से अभी भी रिसेंट इसने यहीं से वापस बाउंस बैक किया है और यहाँ से अगर ये पाँच परसेंट माइनस डाउन चला जाए तो उसी रेंज में आ जाएगा अपने सपोर्ट के एरिया में, यानी कि अब आप लोग यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं या फिर थोड़ा बहुत वेट भी कर सकते हैं, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी की हालात अभी थोड़ी सी ख़राब है, थोड़ा वेट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी भी आप लोग एंट्री ले लें तो ये डब्ल्यू जब अपना काम करेगा और जो आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि क्या होने वाला है, तो बहुत बड़ा प्रॉफिट आपको हो जाएगा। अगर बात करें ये जो इसकी सपोर्ट है फिलहाल की, तो इसने सिर्फ एक बार इसको ब्रेक किया है, उसके बाद इसने कभी इसको ब्रेक नहीं किया है और यहाँ से ये लगातार वापस बाउंस बैक कर रहा है। तो यहाँ पे सपोर्ट का एरिया कौन सा है वो आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा और बार-बार ये वहीं से बाउंस बैक कर रहा है। और दूसरा ये डब्ल्यू बन रहा है, तो दो चीज़ें हो गई। पहला ये कि ये अभी अपने सपोर्ट का जो एरिया है उसके ही आसपास है, और दूसरा ये टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से बात करें तो ये क्लियर डब्ल्यू बन रहा है। अब तीसरा जो इसके बहुत ही फीवर में है दोस्तों, नेक्स्ट ईयर, ये ईयर तो अभी ख़त्म ही होने वाला है, नेक्स्ट ईयर brise की बहुत सारी इवेंट्स हैं और brise की फिलहाल अगर बात करें तो इन्होंने अपनी एक्सचेंज लॉन्च कर दी है, अभी वेबसाइट है उसकी एप्लीकेशन भी आएगी और बहुत सारी इवेंट इसकी नेक्स्ट ईयर हैं, तो ये डब्ल्यू अपना काम कर सकता है और बहुत बड़ा प्रॉफिट आप लोगों को दे सकता है। बहुत सारे जो मेरे व्यूअर हैं और क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग करते हैं और मेरी वो लगातार वीडियोस देख रहे हैं, तो मैंने काफ़ी दिन पहले एक जिल कॉइन के बारे में भी वीडियो बनाई थी और बहुत सारे कमेंट भी आए थे कि भाई मैंने एक लाख इन्वेस्ट किया और चार दिन के अंदर मैंने चार लाख का प्रॉफिट बुक कर लिया है। तो सेम कंडीशन जो जिल की थी वो इसकी भी, ये भी सेम उसी कंडीशन में है और उसी प्राइस रेंज में है।
मतलब सेम कंडीशन है, आप लोग ये समझिए। उसकी भी इवेंट आने वाली थी और बहुत ही अंडर एस्टिमेटेड था, खुद की ब्लॉकचेन थी और भी कई सारी चीज़ें थी। लेकिन दोस्तों इसकी एक दो चीज़ें जिल से भी फिलहाल प्लस में है जब ये इस प्राइस के आसपास है, तो आप लोग यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। अब यहाँ पे ये मिलेगा कहाँ, तो ये bitmart exchange पे आपको मिल जाएगा। bitmart exchange में अगर आपका अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, अगर सौ डॉलर के भी बाय कर लेंगे। और ये जो डब्ल्यू बन रहा है तो इसको थोड़ा लॉन्ग टाइम के लिए आप लोग दे, देख के चल सकते हैं, या फिर आने वाले तीन या चार महीने में नेक्स्ट ईयर आप लोगों को ये बहुत बड़ा प्रॉफिट तो तीन चार महीने में ही दे सकता है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात करें या फिर आप वापस अपना प्रॉफिट बुक करके, वैसे तो यहाँ पे आप लोग अपना प्रॉफिट बुक करते ही चलिएगा, लेकिन अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे तो 2025 के बुल रन में ये आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट दे सकता है। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ये बता दिया कि ये मिलेगा कहाँ पे, bitmart पे मिलेगा। bitmart पे अगर आपका अकाउंट है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से अपना अकाउंट बना सकते हैं। और जितना भी था इसके बारे में कई सारे मोटा मोटा इसकी टोटल सप्लाई वगैरह की भी बात कर ली। और जो ये टेक्निकल एनालिसिस अभी आप लोगों के सामने है, ये डब्ल्यू आप लोगों को दिख रहा है, यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छी खासी आ रही है। पीछे आप लोग देखें तो यहाँ पे बिल्कुल भी वॉल्यूम नहीं है, लेकिन यहाँ पे अभी उसी प्राइस के आसपास यहाँ पे अच्छी खासी वॉल्यूम आ रही है और ये अपना डब्ल्यू जो है ये काम कर सकता है और बहुत बड़ा प्रॉफिट आप लोगों को यहाँ से मिल सकता है। तो दोस्तों ये है आज का प्राइस टोकन। अभी धीरे धीरे ये चर्चा में आ रहा है, अंडर एस्टिमेटेड है, आप लोग इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। इस प्राइस रेंज में जो अभी फ़िलहाल चल रहा है, बहुत सारे जीरो हैं, तीन तीन एक आठ, यहाँ पे इस प्राइस रेंज में आपको बाय करने में कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक रिस्क वार्निंग है, आपके पास जितनी भी पूंजी है आप लोग उसका सिर्फ पाँच परसेंट ही crypto करेंसी में आप लोग ट्रेड करने में या किसी भी टोकन या कॉइन में आप लोग इन्वेस्ट करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही हाईली वॉलेटाइल मार्केट है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। एक बैड न्यूज, एक नेगेटिव न्यूज सारा का सारा काम को बिगाड़ सकती है, यानी कि जो आपको प्रॉफिट होना था और एक कॉइन या टोकन या पूरी मार्केट जो ऊपर जा रही थी वो एकदम से डाउन भी आ सकती है। तो आप लोग सिर्फ वही यहाँ पे इन्वेस्ट करिएगा जो आप लोगों का अगर लॉस भी हो जाए तो आप लोग उसको सहन कर पाए। तो दोस्तों ये था आज का टोकन। बाकी आप लोग brise के बारे में क्या जानते हैं और क्या आपको लगता है, अपनी राय कमेंट करके देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.